Hi friends, welcome to my channel Anju creation. आज मैं आप सबके लिए देखिए ये Anguthe wala Moja लेके आई हूँ और इसे बनाना देखिए बहुत ही ज़्यादा इजी है। इसे बिगनर्स भी बहुत आसानी से बना सकते हैं और इसे बनाने में देखिए ज़्यादा टाइम भी नहीं लगता। और ये जो मैं आपको आज सॉक्स दिखाऊंगी ये मैं आठ नंबर के पैर के लिए बना रही हूँ। और इसमें देखिए मैंने तीन कलर की ऊन यूज़ की है ताकि ये दिखने में अट्रैक्टिव लगे। आप इसे सिंगल कलर की ऊन से भी बना सकते हैं। इसके लिए देखिए मैं ये नौ नंबर की सिलाई यूज़ करूँगी। तो चलिए इसे बनाना स्टार्ट करते हैं। तो देखिए इसे बनाने के लिए मैंने यहाँ पे फिफ्टी फंदे लिए हैं। तो फंदे आप कम ज़्यादा अपने हिसाब से कर सकते हैं। अगर आपको और छोटे साइज़ के लिए बनाना है तो ये फंदे आप फोर्टी या फोर्टी फाइव ही लें। तो देखिए इसे हमें पूरा उल्टा उल्टा बुनना है। ये पहली सिलाई है। तो ये सिलाई आप पूरा उल्टा बुनकर कंप्लीट कर लें। ये सिलाई कंप्लीट हो गई है। अब देखिए ये दूसरी सिलाई है और यहाँ पे देखिए हम कलर चेंज करेंगे। तो देखिए इसी में हम इस तरह से नॉट लगा दें। और अब देखिए दूसरे कलर से हमें इसे पूरा उल्टा उल्टा बुनना है। ये दूसरी सिलाई भी आप पूरा उल्टा बुनकर कंप्लीट कर लें। ये दूसरी सिलाई भी कंप्लीट हो गई है। अब ये देखिए तीसरी सिलाई है, इसे हमें पूरा येलो से बुनना है। तो पहला फंदा स्लिप करेंगे और इस कलर से ही हम ये दूसरी सिलाई, ये तीसरी सिलाई पूरा उल्टा बुन लें।
ये तीसरी सिलाई भी बनकर कंप्लीट हो गई है। अब ये देखिए चौथी सिलाई है, ये रॉन्ग साइड है हमारा। तो यहाँ पे देखिए हम अपना तीसरा कलर लगाएँगे। तो उसे भी देखिए इसमें हम ऐसे नॉट लगा दें। और फिर देखिए ग्रीन कलर से भी हमें ये पूरी सिलाई उल्टा बुनना है। हमें देखिए यहाँ पे सभी कलर से दो दो सिलाइयाँ बुननी है। दो सिलाइयाँ देखिए हमने येलो कलर से भी बुनी है, एक ये रॉन्ग साइड और एक राइट साइड। फिर हमने कलर चेंज किया है। वैसे ही हमें यहाँ ग्रीन के साथ भी करना है। ये रॉन्ग साइड हम पूरा ग्रीन से बुनेंगे, फिर जब हम इधर राइट साइड में आएँगे तो उधर ग्रीन से, और फिर जब हम अगेन रॉन्ग साइड में आएँगे तो हम वापस से ये ब्लैक कलर लगाएँगे। तो देखिए इसी तरह से आपको इसे बनाते जाना है। ये आप ऐसे बनाएँगे तो आपका इस तरह का पैटर्न क्रिएट होगा यहाँ पे। तो इसी तरह से आप इसे बना लें। ये मैं आपको एक लंबी पट्टी तैयार करके फिर दिखाती हूँ। तो इसे देखिए मैंने यहाँ तक बना लिया है। इसकी जो लेंथ है वो देखिए यहाँ से यहाँ तक सात इंच है। अब देखिए यहाँ पे हमें अंगूठा और उंगलियाँ बनानी है। तो देखिए हम कैसे बनाएंगे। तो यहाँ पे देखिए पहले हम 18 फंदे बुनेंगे। 18 फंदे मैंने यहाँ अंगूठे के लिए लिया है, आप चाहे तो 18 या 20 फंदे ले सकते हैं। तो देखिए यहाँ पे हम ये येलो कलर से 18 फंदे बुनेंगे। तो ये देखिए 18 फंदे मैंने उल्टा बुन लिया है। अब इधर से देखिए, इधर से भी हम इसे उल्टा बुनेंगे। तो ऐसे ही बनाते हुए देखिए, जैसे हमने यहाँ नीचे भी ऐसा पैटर्न बनाया है, वैसे ही बनाते हुए आप इसे दो उंगलियों तक बनाकर कंप्लीट कर लें। तो ये मैं आपको बनाकर फिर दिखाती हूँ। तो ये देखिए ये मैंने इसे बना लिया है। ये मेरा देखिए दो उंगलियों से ज़्यादा है थोड़ा, ये तीन उंगली मैंने यहाँ बनाई है। ये आप अपने अंगूठे के नाप के हिसाब से बनाएं। तो देखिए अब इधर पलट लें इसे। ये बाकी के जो ऊन है इसे आप कट कर लें।
तो अब देखिए यहाँ पे हमें इन फंदों को अब घटाना है। तो देखिए कैसे घटाएंगे हम। ये दो फंदे हम एक साथ उल्टा बुनेंगे, फिर ये दो फंदे एक साथ उल्टा बुनेंगे। ये हमें दो दो करके फंदे घटा लेने हैं। तो अब देखिए सिर्फ यहाँ पे ये नाइन फंदे ही बचे हैं। अब देखिए इस ऊन को भी हम कट कर लें। अब इसमें देखिए हम सुई लगा लें। अब इसके बाद देखिए हमें क्या करना है, ये सारे फंदे हम इसी ऊन पर लेंगे सुई की हेल्प से। ये इस तरह से, और इसे हम इस तरह से टाइट कर दें ताकि देखिए ये ऊपर इस तरह से ये राउंड का शेप आए। तो इसे देखिए हम एक बार और इसमें से निकाल लेते हैं। इसे आप देखिए अच्छे से टाइट कर लें और इसे हम अंगूठे के यहाँ पे सिलाई भी कर लें। तो ये कंप्लीट हो गया अंगूठा। अब इधर देखिए हम उंगलियों वाला पार्ट बनाएंगे। तो अब हम पहले यहाँ पे ये ऊन अटैच करेंगे। तो ऊन देखिए हम इसमें ऐसे यहाँ पे नॉट लगा दें। अब ये पूरी सिलाई हम इसी कलर से पूरा उल्टा उल्टा बुन लें।
ये सिलाई कंप्लीट हो गई है। अब इस तरफ़ से भी देखिए, इसे हमें पूरा उल्टा उल्टा बुनना है येलो कलर से ही तो ये भी आप बुन लें। अब इस तरफ़ से देखिए, इसे हमें दो पार्ट्स में बांटना है। तो यहाँ पे देखिए, हमारे टोटल थर्टी टू फंदे हैं। अब इसे देखिए, हमें टू पार्ट्स में डिवाइड करना है। तो सिक्सटीन इस साइड और सिक्सटीन इस साइड करके इसे हम डिवाइड करेंगे। तो पहले तो हम ये देखिए दूसरा कलर लगा लें इसमें। और यहाँ पे देखिए हमें इसे सिक्सटीन में बांटना है। तो पहले हम फोर्टीन फंदे ही यहाँ पे हम ये बुनेंगे उल्टा। ये फोर्टीन फंदे हो गए। यहाँ पे देखिए हमें सिक्सटीन फंदे करने थे तो ये दो फंदे जो हैं, इन दोनों को हम एक साथ यहाँ पे उल्टा बुनेंगे। तो ये सिक्सटीन फंदे हो गए और हमने यहाँ दो का एक कर लिया तो ये अभी हमारे फिफ्टीन फंदे ही बचे हैं। अब इधर भी हमारे देखिए सिक्सटीन फंदे ही बचे हैं तो उसके लिए देखिए हम पहले यहाँ पे भी दो का एक करेंगे, यानी बीच में हमें दो बार दो का एक करना है और फिर बाकी के फोर्टीन फंदे हम इधर भी उल्टा बुन लें। तो ये सिलाई देखिए कंप्लीट हो गई है। अब इस तरफ़ से देखिए इसे हमें पूरा उल्टा उल्टा बुनकर कंप्लीट कर लेना है। ये सिलाई कंप्लीट हो गई है। अब इस तरफ़ से देखिए हमें यहाँ पे ये ब्लैक कलर लगाना है और अभी हमारे देखिए टोटल थर्टी फंदे ही हैं। तो इसे देखिए पहले हमने यहाँ पे ये फोर्टीन फंदे बुने थे, अब हम यहाँ पे थर्टीन फंदे ही पहले बुनेंगे। तो ब्लैक कलर से हम थर्टीन फंदे बुन लें।
अब ये थर्टीन फंदे बुनने के बाद देखिए हम ये दो फंदे को एक साथ बुनेंगे, जैसे हमने पहले किया था। ये एक बार और फिर इधर से देखिए ये दो बार, हमने दो बार दो फंदे को एक साथ बुना है। उसके बाद देखिए इधर हमारे थर्टीन फंदे ही बचे हैं, तो इसे भी हम देखिए उल्टा बुन लें। और फिर देखिए राइट साइड में भी हम इसी कलर से पूरा उल्टा बुन लेंगे। तो देखिए ये दो सिलाई कंप्लीट कर ली है और अब हमारे देखिए यहाँ पे ट्वेंटी एट फंदे ही बचे हैं। तो फिर से देखिए हम ये कलर चेंज करेंगे और यहाँ पे देखिए अब हम ट्वेल्व फंदे ही बुनेंगे उल्टा पहले। तो इस तरह से देखिए हम हर बार यहाँ पे एक एक फंदा कम करते जाएंगे। पहले हमने फोर्टीन फंदे बुने थे, फिर थर्टीन, अब ये ट्वेल्व फंदे हो गए। अब इसकी जब हम नेक्स्ट सिलाई बुनेंगे तो वहाँ पे हम इलेवन फंदे ही पहले उल्टे बुनेंगे। ये ट्वेल्व फंदे हो गए। फिर हमें यहाँ पे देखिए दो का एक करना है और फिर से देखिए दो का एक और फिर बाकी बचे ट्वेल्व फंदे हम उल्टा बुनेंगे। फिर जब हम राइट साइड में जाएंगे हमें इसे पूरा उल्टा बुनना है। तो ये दो सिलाई आप कंप्लीट कर लें। उसके बाद देखिए जब आप फिर से रॉन्ग साइड में आएंगे तो हमें फिर से कलर चेंज करना है और साथ ही देखिए हमें इलेवन फंदे बुनने हैं, फिर दो का एक करना है, फिर दो का एक और फिर इलेवन फंदे बुनेंगे, फिर राइट साइड में पूरा उल्टा। फिर हम अगेन जब रॉन्ग साइड में आएंगे तो फिर हम टेन फंदे बुनेंगे, फिर दो का एक करेंगे। तो देखिए इसी तरह से करते हुए देखिए हमारे ये फंदे घटते जा रहे हैं और इसे हमें तब तक करना है जब तक हमारे लास्ट में यहाँ पे टोटल सिक्सटीन फंदे ना बच जाएं। एट फंदे इस साइड और एट फंदे इस साइड बीच वाले को लेते हुए। तो ये हम वहाँ, तो ये मैं आपको वहाँ तक बनाकर फिर दिखाती हूँ। तो ये देखिए ये मैंने यहाँ तक बना लिया है। अभी हमारे पास देखिए सिक्सटीन फंदे ही हैं। तो अब देखिए इसके आगे हमें नहीं बनाना है, इसे हम यहाँ से ऊन कट कर लें। अब देखिए इसे भी हमें ऐसे ही करना है जैसे हमने यहाँ अंगूठे पे किया था। ये सारे फंदे इस ऊन पर हमें उतार लेने हैं।
अब इसे देखिए, हम ऐसे रॉन्ग साइड पलट लें और इसकी हम सिलाई कर लें यहाँ से यहाँ तक। तो देखिए, यहाँ ये दोनों साइड सिल गया है। अब इसे देखिए, हमें पीछे से यहाँ पे सिलना है और कुछ दूर यहाँ भी सिलना है। तो ये आप इतना पीछे से छोड़कर यहाँ तक ऐसे ही सिलाई कर लें इसकी भी। ये इस तरह से सिलना है हमें इसे भी। इसकी सिलाई देखिए कर ली है मैंने, ये पीछे भी सिलाई कर लिया है। अब इसे आप देखिए पलट लें, ये एक्स्ट्रा ऊन कट कर लें आप। तो ये देखिए अब हमारा सॉक्स बनकर बिल्कुल रेडी हो गया है। ये ऐसे है। तो सेम ऐसे ही देखिए आप दूसरा भी बना लें। बस उसमें हम जब यहाँ ऊपर आएँगे तो यहाँ पे हमें चेंजेस करने होंगे। जैसे हमने किनारे साइड में अंगूठा बनाया था तो अब अंगूठा हमारा देखिए इस साइड बनेगा। पहले जब हम अंगूठा बनाए थे तो वो इस साइड बनाए थे। अब नेक्स्ट वाले में जब बनाएँगे तो हम इधर से अट्ठारह फंदे लेकर के तब अंगूठा बनाएँगे। तो इस बात का देखिए आपको ध्यान रखना है। तो देखिए ये बनने के बाद कितनी अच्छी लग रही है और पहनने पर भी देखिए ये पैरों में बहुत सुंदर लग रही है। तो इन ठंडियों में इस मोजे को आप ज़रूर ट्राई करें। तो फ्रेंड्स, कैसा लगा आपको मेरा ये वीडियो मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। और अगर आपको मेरा ये वीडियो पसंद आया हो तो प्लीज़ मेरे वीडियो को लाइक और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। और अगर आप मेरे चैनल पर पहली बार आए हैं तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबाना ना भूलें। Thanks for watching.